Hey guys, do not forget to subscribe and hit the bell icon for ongoing updates on this channel.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं DJ NEO और आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज का टॉपिक हम लोग बात करने वाले हैं डायरेक्ट वेव प्लगइन के बारे में। डायरेक्ट वेव जो है एक सैम्पलर है जिसमें लगा लीजिए अगर आप collaborate करना चाहते हो किसी के साथ और काम करना चाहते हो FL studio project के साथ, और लगा लीजिए आपके पास अभी एक प्लगइन है जो लगा लीजिए सीरम हो गया या नेक्सस हो गया या साइलेंट हो गया या कॉन्टैक्ट हो गया, ऐसा प्लगइन आपके पास है, लेकिन आपका जो दोस्त है या आप जो collaborate करके बनाना चाहते हो उनके पास वो प्लगइन्स नहीं है। तो आप बेसिकली उनको एक ये जो आपके पास जो प्लगइन्स में आपने जो यूज़ करके बनाया है उसको सैम्पल करके आप भेज सकते हो, और वो वही सैम्पल यूज़ करके अगर वो लोग चेंजेस करना चाहते हो कुछ तो वो लोग चेंज कर सकते हैं, और उनके जो प्रोजेक्ट्स के साथ है मिक्स करके वो भी सुन सकते हैं और उसको और मतलब आप लोग एक साथ काम कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको अपने स्क्रीन पे लेके चलता हूँ, मैं दिखाता हूँ अभी आपको जो है हमारा जो प्लगइन जो है अभी बेसिकली मेरे पास जो है मैंने कॉन्टैक्ट लोड किया हुआ है जो हमारा, और मैं आप लोगों को ये ज़रा सुना देता हूँ। मैं ज़रा हेडफोन लगा लूँ। तो ये जो सैम्पल मैंने किया हुआ है वो बेसिकली लगा लीजिए आपके जो दोस्त है उनके पास नहीं है और आप अपना प्रोजेक्ट भेजना चाहते हो और वो उसको सुन के उसके ऊपर कुछ आ, मतलब और भी ऐड करके भेजना चाहते हो तो उनके पास है नहीं, तो अभी हम इसको भेजेंगे कैसे? मतलब डेफिनेटली अगर वो खोलेंगे तो उनके पास तो ये प्रोजेक्ट तो होगा ही नहीं। तो हम लोग क्या करने वाले इसको अभी अभी देखिए मेरे पास ये कॉन्टैक्ट है, ये कॉन्टैक्ट प्लगइन जो है अगर आपके दोस्त के पास नहीं है और ये सेम साउंड अगर उनको उसके ऊपर और भी कुछ डालना है, लेकिन ये सुन के डेफिनेटली डाल सकते हैं। आपको एक मेलोडी मिल गया और आपने ये इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया हुआ है, तो हम भेजेंगे कैसे इसको? तो इसको भेजने के लिए अभी बेसिकली हम लोग सैम्पल कर सकते हैं। और सैम्पलिंग कैसे करते हैं हम लोग, अब ये देखिए कॉन्टैक्ट, इसको राइट क्लिक किया हमने और इसमें क्रिएट डायरेक्ट वेव इंस्ट्रूमेंट। अभी हम लोग जब क्रिएट डायरेक्ट वेव इंस्ट्रूमेंट करते हैं तो ये लोग पूछते हैं कि भाई कहाँ पे क्या कैसा आपको सेव करना है। तो हम लोग इसको लगा लीजिए स्ट्रिंग्स है, तो मैं एक स्ट्रिंग्स का और ये जो स्ट्रिंग मैंने ऑलरेडी इधर एक दो मैंने बना के भी रखा हुआ है, और इसको मैं बोल रहा हूँ लगा तो जो फोर्ते स्ट्रिंग्स, ठीक है, और मैंने इसको सेव कर दिया। तो सेव करने के बाद बेसिकली ये हमको पूछता है रेंडरिंग कैसे आपको रेंडरिंग चाहिए। अब ये थोड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, ज़रा ध्यान से सुनना आप लोग। ये जो है पूछ रहा है लो नोट से हाई नोट तक आपको कितना ऑक्टेव आपको भेजना है। तो जितना ऑक्टेव रहता है उसके हिसाब से आप देख सकते हो इधर ये जो है इसका फाइल साइज़ बढ़ता है। तो ये फाइल अभी मैंने देखा है कि सी थ्री से अभी मैंने बेसिकली इसमें जो है सी थ्री से इस्तेमाल करना शुरू किया है और उसके बाद सी सेवन तक अगर आप उसको ज़्यादा ऑक्टेव में देना चाहते हो, सी एट तक देना चाहते हो तो वो दे सकते हो। अभी ये हम लोग क्यों दे रहे हैं, क्योंकि अगर आपका जो दोस्त है या जो collaborate कर रहा है और उनको अगर शायद ऑक्टेव ऊपर करके बोल रहा है यार तू इसमें नहीं इसमें काम करो, नहीं तो वो कॉर्ड्स चेंज करना है उनको सेम साउंड पे, सेम साउंड पे अगर कॉर्ड्स चेंज करना है, वो लोग हमको कॉर्ड्स चेंज करके या उसको एडिटिंग करके हमको वापस भेज सकते हैं। अभी देखो मैंने सी एट थे, सी थ्री ऑक्टेव से सी एट ऑक्टेव तक दिया। फिर दूसरा चीज़ है कीज़ पर जोन। कीज़ पर जोन मतलब कितना कीज़ आपको एक जोन पे चाहिए। अगर मैं दो करूँगा, ये देखिए कीज़ कम हो रहा है। तो अभी ये तीन कीज़ मतलब क्या हो गया, ये पहला की के बाद एक दो तीन, देखा एक दो तीन, तो तीन की एक एक जोन के ऊपर वो लोग एक एक तीन तीन के ही कर रहे हैं। अभी पाँच है तो फिर वो पाँच हो जाएगा। देखिए एक, फिर उसके one two three four fifth note लेगा वो, फिर उसके बाद one two three four fifth note, देखा आपने। तो अभी मुझे एक्चुअली पूरा कीज़ पर जोन भेजना है, ये भेज दिया मैंने, ठीक है। अभी इधर रीसैम्पलिंग, ये थोड़ा ध्यान देना, आप जितना इसका क्वालिटी के ऊपर है, रीसैम्पलिंग मतलब अपने क्वालिटी के ऊपर, मैं हमेशा वन ट्वेंटी एट नहीं तो टू फिफ्टी सिक्स रखता हूँ, लेकिन आपका जो सिस्टम है उसके हिसाब से आप कर सकते हो। अगर रैम, इसमें रैम ज़्यादा लेता है इसलिए मैं बोल रहा हूँ, तो आप आपके सिस्टम के हिसाब से बिट टैब सिक्सटीन बिट में रहता है, लेकिन मैं थर्टी टू फ्लोट में, और स्टीरियो मोनो जो भी चाहिए आप ले सकते हो, लेकिन मैं स्टीरियो में भेज रहा हूँ क्योंकि उनको बस वो सुनने का और चेंजेस करके हमें वापस भेजने का है। तो प्रोजेक्ट हम लोग collaborate करके बना रहे हैं। अभी उसके बाद ये जो हो गया इंस्टर्ट इफेक्ट्स, ये सब अगर आपको चाहिए तो मास्टर में इफेक्ट्स है आपका, तो वो भी डाल सकते हो, इसको ऑन करके इफेक्ट्स के साथ भी भेज सकते हो। लेकिन अभी मेरे पास इफेक्ट कुछ नहीं है, मैं अभी देख रहा हूँ कि ये मेरा कॉर्ड है, इसमें मेरे को कुछ म्यूज़िक बनाना है, तो आप कोई लिरिसिस्ट हो या कंपोज़र हो उनको भेज सकते हैं, वो लोग सुन भी सकते हैं FL studio में खोल के, उनके पास कॉन्टैक्ट होने का ज़रूरत नहीं है। अभी इसको मैं रेंडर करता हूँ। अभी देखिए twenty nine point five five M B size है ये टोटल मैंने जो लिया। तो इधर देखिए नाम आ गया मेरा कॉन्टैक्ट फाइव रेंडरिंग। अब ये स्टार्ट करता हूँ, थोड़ा टाइम लगेगा, मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके नहीं तो कट करके आपको दिखा दूंगा ये रेंडरिंग के बाद। ये अभी रेंडरिंग फास्ट हो रहा है एक्चुअली मेरा ये। तो ये अभी रेंडरिंग होने के बाद <clears throat> ये देखिए अभी इधर हमारे पास ये जो है बेसिकली डायरेक्ट वेव है ये। अभी मैं इसको बंद कर देता हूँ। ये देखिए ये हमारा जो है सैम्पलर है, अभी ये डायरेक्ट वेव सैम्पलर है, ये देख सकते हो आप। और आजकल डायरेक्ट वेव सैम्पलर जो है FL studio का कोई भी वर्जन लेंगे आपको ये फ्री मिलता है। तो ये डायरेक्ट वेव सैम्पलर में अभी क्या आ गया हमारा, जो देखा ये जोन नेम जो हमने लिखा था स्ट्रिंग्स का, यही सेम चीज़ इसमें आ गया। अभी इसको खेलने के लिए बेसिकली क्या करेंगे हम, इसको कॉपी करेंगे ये वाला कॉन्टैक्ट का जो हमने स्ट्रिंग्स बनाया है, कंट्रोल सी, फिर वापस मैं इधर कॉपी करके पेस्ट कर दूँ कंट्रोल we. तो अभी इधर इधर इसमें पेस्ट हो गया। अभी हम लोग ये डाल दूंगा मैं नंबर टू पे, ठीक है। अभी हम एक एक करके इसको खेलते और देखते हैं दोनों में कुछ डिफरेंस है कि नहीं। तो ये हो गया हमारा पहला कॉन्टैक्ट वाला खेल रहा है, ये मैंने म्यूट कर दिया है।
ठीक है जी, वो कॉन्टैक्ट का साउंड हो गया। अभी सेम मैं इसको बंद कर दिया। अभी हमारे जो है इसको मैं ज़रा रीनेम कर देता हूँ और मैं इसको लिख दूँगा सैम्पल्ड स्ट्रिंग्स। ठीक है, सैम्पल स्ट्रिंग्स मैंने रीनेम करके डाल दिया। तो अभी हम इसको खेल के देखते हैं। तो अभी मैंने सोलो किया हुआ है, ये देखिए। तो अभी ये खेल रहा है एक्चुअली इसमें से। अगर मैं अभी इसको डिलीट भी करूँगा कॉन्टैक्ट को, ये देखिए अब मैं इसको भेज सकता हूँ बिना कॉन्टैक्ट का, उनको भी प्रॉब्लम नहीं होगा खोलने में प्रोजेक्ट। अभी सुनिए, फिर भी चलेगा। तो हाँ दोस्तों, आज का यही था बेसिकली। मैं आपको दिखाना चाहता सैम्पलिंग कैसे करते हो, और आप अगर आप collaborate करके काम करना चाहते हो, मुझे मालूम है बहुत सारे लोग हैं जो collaborate करके काम भी करते हैं, जैसे रीमिक्सेस जो बनाते हैं ज़्यादातर, और शायद होगा I mean music producers plus lyricist होंगे या सॉन्ग राइटर होंगे, तो वो लोग शायद इधर कोई यूएस में होगा तो कोई इंडिया में होगा, नहीं तो कोई कोई गुजरात में होगा तो कोई दिल्ली में होगा, you know all this thing. तो आप लोग एक्चुअली collaborate करके काम भी कर सकते हो। तो ये डायरेक्ट डायरेक्ट वेव सैम्पलर बहुत ही अच्छा चीज़ है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, डायरेक्ट वेव सैम्पलर में अगर आप दूसरा कोई इंस्ट्रूमेंट करके सैम्पल करके और साउंड फॉन्ट या कुछ भी बना के बेचना चाहते हो, वो नहीं कर सकते। दैट इज़ इलीगल कम्प्लीटली, क्योंकि वो एक्चुअली नहीं हो सकता, बिकॉज आप साउंड जो है एक वी एस टीज़ या उसमें से निकाल के आप अपना साउंड बोल के नहीं भेज सकते। तो वो भी थोड़ा ध्यान रखना। ये एक सैम्पलर है तो उसका भी एक लीगल फॉर्मेलिटीज़ है। अगर लीगल फॉर्मेलिटीज़ नहीं आता आपको तो आप FL studio का जो है वेब पेज में जाके उनका लीगलिटीज़ देख सकते हो, पढ़ सकते हो। तो थोड़ा ध्यान से जब भी आप लोग काम करें, क्योंकि ये सब चीज़ें अगर आप यूज़ करेंगे तो इलीगल होगा और बेचना चाहेंगे तो, बिकॉज़ उसमें मोनेटाइजेशन हो रहा है, समझ गए आप। और दूसरा, बहुत लोगों ने मुझे बताया था कि सर जो हमारा जो कंपटीशन चल रहा था उसमें बहुत लोगों ने जो डायरेक्ट वेव यूज़ किया हुआ है, आ, वो लोग आ, सही है या नहीं है। अभी देखिए, मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ, सैम्पल अगर यूज़ करेंगे बाहर का और वो लोग सोच रहे हैं मुझे इसके बारे में मालूम नहीं है और उन्होंने डायरेक्ट वेव में बाहर का सैम्पल या बाहर का वी एस टी यूज़ करके मुझे भेजा है, तो डेफिनेटली वो लोग ये आ, अपना कंपटीशन से आउट है। बिकॉज जैसे लीगैलिटीज़ FL studio का भी है, आई मीन इमेज लाइन जो सॉफ्टवेयर उनका है, उसके हिसाब से लीगैलिटीज़ जो मैंने अपना कंपटीशन के लिए दिया था वो भी है। तो मुझे मालूम है डायरेक्ट वेव के बारे में क्या है, तो बहुत लोगों ने मुझे डायरेक्ट वेव में सैम्पलिंग करके भेजा हुआ है, लेकिन मैं चेक कर रहा हूँ कौन सा सैम्पल क्या है, तो उसके हिसाब से मैं यूज़ कर रहा हूँ। ठीक है, तो इत-, इतना ही है बस आज के लिए दोस्तों। होपफुली आपको ये थोड़ा हेल्पफुल रहा होगा, क्योंकि ये छोटा सा एक tutorial था, लेकिन ये बहुत हेल्पफुल ये है पॉइंट है, बिकॉज बहुत सारे लोग जो काम करते हैं उनके लिए ये बहुत फ़ायदा देगा। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. धन्यवाद।